दोस्तो सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और साथ ही प्रेस करें ये बेल का बटन ताकि आप देख पाएं वीडियो सबसे पहले और नीचे की ओर जाकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जै बजरंग बली चुप चाप पीली हल्दी से करें ये उपाएं कभी नहीं होगी जै माटादी दोस्तो कैसे हो आप सब दोस्तो माता राणी की परियोग द्हा के लिए कमेंट में जै माता दी लिखना न भूले या फिर जै बजरंग बली भी आप लिख सकते हैं मातारानी आप सभी कि मौन करें जीवन का कोई भी च्पर खान्वान से लेकर दार्मिकार एक्रम हल्दी का उप्रयोग किये बिना नहीं रहता है हल्दी को मसाले के तौर पर घर की रसोई में तो प्रयोग किया ही जाता है जो खाने के रम को और खुबसूरत बना देता है वहीं दूसरी होर इसका उप्रयोग धार्मिक रूप से भी किया जाता है यानि कि सारे धार्मित उपाए आसानी से हल्दी के माद्यम से पूरे किये जाते हैं जिससे आपके जीवन में आने वाली हर प्रकार के परिसानी को छोटी सी हल्दी दूर कर सकती है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम बात करेंगे चुप चाप पीली हल्दी से करें ये उपाए कभी नहीं होगी धनकी कमी आप अगर ही वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करना ना भूले और मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल के आइकन को दवाना ना भूले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलत के देज रहें दोस्तों कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बलि जै वाता दिबी अवश्यलिकेर दोस्तों जोतिश की बात करें तो हली योग से जोतिस आस्ट्र के नुसार हम कितने अईसे उपाय हैं जो हल्दी से कर सकते हैं विभिन प्रकार की ग्रह संबंदी में दार्मिक शेत्र में दार्मिक गरंथों और दांत्रिक कुपाया से जोड़ा जाता है। इसलिए जोति सास्त्र के अंत्रकत अगर किसी जातक की कुंडली में बरश्पति कमजोर हो या किसी को दंसंबंदी परेशानी हो तो आपको हल्दी का उपयोग करना चाहिए। हल्दी से उसका ब्रेस्पती ग्रे मजबूत हो जाता है इससे आपके जीवन में कभी भी धन की हानी नहीं होती धन्दा कभी मंदा नहीं होता है धन आदी धन्दे दुकान आदी को मजबूत करने के लिए यह एक राममान इलाज बताया गया है अब आप सभी सोच रहे होंगे कि पीली ह धागे में इसे बांध लेना है और धागे में बांध लेने के बाद अब आप चाहें इसे पने बाजू में पहने या अपने गले में डाल ले यह टोटका पीले पुक्राज की तरह कारे करता है जो ब्रस्पती को मजबूत करने में सायता देता है अगर आप भी हल्दी धार बारे में तो सुना है परंतु काली हल्दी वीजधर्टी पर पाई जाती है इसके बारे में सायधी कुछ लोगों ने सुना होगा काली हल्दी का प्रयोग जोतिशिय और तंत्र सास्त्र में विशेश रूप से किया जाता है यह अनेकों प्रकार के टोने टोटकों को दूर करन आईए दोस्तों हम जानते हैं कुछ आसान और खास हुपाए अगर आप काली हल्दी का प्रयोग करना चाहते हैं तो इसके लिए केवल आपको गर्से निकलने से पहले काली हल्दी का तिलक अपने माते पर लगाना है इसके बाद आप जिस भी काम के लिए निकलेंगे उसमें आपको सबलता सुनिश्चित हो जाएगी जिस भी काम पर आप निकलेंगे उसमें आपकी सबलता आपके कदम अवश्य चूनेगी अगर आप चाहते हैं आपको जीवन में कभी भी धन की कमी ना हो अगर आप भी चाहते हैं कि बहुत सारा धन कमाये जाए तो आप अपने पा इसके लिए आपको एक चांदी की डिबी लेनी है चांदी की डिबी आप सुनार के यहां से ले सकते हैं अगर चांदी की डिबी आपको ना मिले तो आप माचिस की डिबी का भी प्रयोक कर सकते हैं लेकित अच्छा रहेगा कि आप चांदी की डिबी लेकर आए इसके बाद आपको चाहिए बस थोड़ी सी हल्दी, हल्दी के बाद आपको लेनी है थोड़ी सी नाग केसर, दोस्तों अगर नाग केसर ना मिले तो इसके स्थान पर आप साधरन केसर भी ले सकते हैं, अब आपको इसे माचिस की डबी में या पर चांदी की डबी में इसे रख देना है, माता लक्षमी को याद करना है और माता लक्षमी के चरणों से इस परस इसे करा देना है इस परस करा देने के बाद आपको इसे वहां रख देना है जहां पर भी आप अपने घर में धन घटा करते हैं दन संचे करते हैं तेजोरी में, अलमारी में, सूटकेस में, बैग में, आदी जहां भी आपने घर में धन को रखते हैं उस इस्थान पर आपको उसे रख देना है और धन से संबन्दी हर प्रकार की परीσानी से आपको छुटकारा मिलेगा। इसके साथ ही दोस्तो आपको एक और आसान और खास उपाय बताता हूं। हल्दी का एक शबुट टुकडा ले। यह बहुत इसा उपाय है। इसे जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होती है वह इस उपाय को जो भी व्यक्ति करता है उसकी सभी परेशानियां दूर हो जाती है दोस्तों जब भी आप नाते हैं तो नाने के पानी में और वह थोड़ी सी हल्दी मिला ले तो इससे आपके जीवन में हर प्रका देते रहें और देते वक्त अपनी मनोकामना अवश्य मांगें आपको जीवन में आपको सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा और आपकी जितनी भी समझ्याएं हैं सभी से सूर्य देव से आपको किरपा प्राप्त होने की वज़ा से मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में कभी भी धनके परिशानी नहीं होगी अब इसके बाद जब आप सूर्य देव को जल चड़ा दे तो जल चड़ाने के बाद आप उस लोटे पर हल्दी लगानी है या तो आप पहले भी उस लोटे पर हल्दी लगा सकते हैं या पर जल चड़ा देने के के बाद उस लोटे पने हलती लगा दे ich को अपने गले और चलोर लगाए इससे जल्दी आपको हर Sumacyah से मुकती मिलेगी हर Sumacyah Dur मात्र उस उपाय को एक महिना कर लेते हैं तो आपके जीवन में कभी भी प्रकार कि बनारदमत उर्जन नहीं आएगी ना कभी भी आपके कोई की परेशानी जो भी आपको परेशान करती है जैसे के बीमारी है अगर बीमारी से परेशान रहते हैं तो वह भी आपकी दूर हो जाएगी वास्तु की दृष्टी से यह काफी महतोपुण होता है अगर आपके घर में वास्तु दोस है या वास्तु दोस सम्मंदिस सारी से भी होती है हल्दी एक ऐसी चीज है जिसे आप बड़ी आसानी से वास्तु दोस्त और नकारत्म उर्जा को दूर कर सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना है जब भी आप अपने घर में कोई भी शुब मांगली कारे करें या पूजा करते हैं उसमें आपको हल्दी का प्रयो जुरू करते हैं क्योंकि इससे हर प्रकार के नकारत्मक उर्जा बाहर निकल जाती है ऐसा माना जाता है कि नाने के पानी में हल्दी डाल कर इस्तनान किया जाए तो इसे व्यक्ति की उर्जा का श्तर बहुत बढ़ जाता है और साथ ही साथ इसे व्यक्ति के पास धन्त में बड़ोतरी भी होती है इतना ही नहीं आपके आसपास मौजूज नकारतमक उर्जा भी आपके उपर बुरा प्रवाब नहीं डाल सकती है और आपको कभी भी किसी भी कारे में अगर आपको भेज दिया जाए तो आप उसमें सफलता प्राप्त करके ही वापस लोटेंगे जिस बश्तर के साथ ही आपको एक चांदी का शिक्का ले लेना है अगर आपको चांदी का शिक्का नहीं ले सकते हैं तो आप एक रुपे का शिक्का भी यूज कर सकते हैं और इसके साथ ही आपको चाहिए काली हल्दी जी हां दोस्तों काली हल्दी आप काली हल्दी मार्केट से ला सकते हैं कि किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगी इसके बाद आपको क्या करना है किसी भी सुर्म होरत में या सुब दिन में महासंयोग पर आपको पीला कपड़ा लेना है उसके बाद इसके बाद इस पर आपको काली हल्दी रखनी है उसके बाद बना लेने हैं कोई भी दागा लेकर के।othno पीले की पोटली new Bumフ बनालेनी है इसको बंध लेना है। और इसके बादि आपको पोठली को वहां रखना आप धन्रक्टेें हैं। आप देखें कि मातालक््षमी कि क्र्पा आपगाशी के रहेगी माता लक्षमी आपके घर में बंडार भरती रहेगी इसी के साथ अगर आप किसी भी सुप दिन पर काली हल्दी को और सिंदूर को एकजगर रखते हैं और इसे धूप दिकाते हैं यानि कि उसके पूजा करते हैं तो पूजा करने के बाद आपको इसे लाल कपड़े म में बांध करके रख दे इस उपाए को करने से आपके घर में धन विर्दी होगी कभी भी आप पर धन संबंदी परेशानिये नहीं आएंगी कभी भी आपको असफलता का सामने नहीं करना पड़ेगा और आपके ब्यवपसाय में निरंतर अगर आपको गिरावट आ रही हो यह आप नोगरी करते हैं नोगरी में परेशानिया रही हो तो यह उपाएं आपको किसी भी गुरुवार के दिन करना है आपको पीले कपड़े में काली हल्दी लेनी है और इसमें 11 बार अभिमंत्रित गोमती चक्र चांदी का सिक्का और 11 अभिमंत्रित मंत्र 1008 बार विश 108 बार करने पर एक माला होती है यह प्रकार से 11 बार करनी है ये 11 बार अभिमंत्रित हो जाएगी इससे आपको वहां पर रखो रसेंगी उले के ऋजए और दूर होगी और और वीडियो अच्छी लगे तो आपसे लाइक करना नाब बھोले और वीडियो में अज्मिंत ब्रे जान्त में आप कुरी वीडिट देख चुके हैं, तो आप कमेंट लिखें, जै बजरंग बली, जै मातादी, जो भी भगवान को आम मानते हैं, वो अवश्य लिखें, तो दोस्तों मुझे जोड़े रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, साथ ही सा हुआ है, जै जो दोस्तों मुझे जेए हमान को सब्सक्राइब कर